जब भी हम कोई ट्रेड करते हैं, चाहे वो options में हो या वैसे स्टॉक में हो, क्या हम प्रॉफिट कमा सकते हैं even after doing mistakes? Mistakes करने के बाद भी क्या option trading में प्रॉफिट हो सकता है कि नहीं हो सकता है? इस वीडियो में हम ये देखेंगे थ्रू अ केस स्टडी। ये वीडियो मैं हिंदी में करूंगा क्योंकि बहुत सी रिक्वेस्ट आई हैं हिंदी में वीडियो करने के लिए। और mistakes are inevitable, जो मर्जी हो, जितना भी अच्छा डीप ट्रेडर हो, बड़ा ट्रेडर हो, छोटा ट्रेडर हो, सबसे mistakes होती हैं, क्योंकि मार्केट में इतने सारे पैरामीटर्स होते हैं कि mistakes होना बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल है। mistakes होती ही हैं सभी से। क्या mistakes होने के बाद, गलतियां होने के बाद भी प्रॉफिट कमाया जाता है? सबसे बड़ी बात होती है कि मैं मार्केट में ट्रेड कर रहा हूँ, उसमें मेरे से गलती होगी क्योंकि मार्केट के इतने सारे पैरामीटर हैं, सबका ध्यान नहीं रखा जा सकता। तो वो गलतियां होने के बावजूद क्या मेरे को प्रॉफिट हो सकता है, ये चीज़ समझने की कोशिश करेंगे हम। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केस स्टडी जो हमारी वर्कशॉप से हम लाए हैं। सारा का सारा गेम डिपेंड करता है कि जो ट्रेडर है उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसकी साइकोलॉजी कैसे है, उसके हिसाब से डिपेंड करता है कि क्या गलतियां होने के बावजूद भी वो प्रॉफिट लेगा या वो प्रॉफिट नहीं लेगा। कई बार सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी हम प्रॉफिट नहीं ले पाते, और एक अच्छा ट्रेडर जिसकी साइकोलॉजी बिल्कुल क्लियर है, जिसकी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल क्लियर है, वो बहुत सारी गलतियां करने के बाद भी मार्केट में से प्रॉफिट ले सकता है। इस केस स्टडी के जरिए हम लोग समझने की कोशिश करेंगे और केस स्टडी के बाद कुछ क्वेश्चंस का आंसर मैं दूंगा, कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए छोड़ दूंगा जो आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं। इसी वीडियो का इंग्लिश वर्जन भी है, अगर आप इंग्लिश वर्जन देखना चाहते हैं, if you want to see the English version of this video, on the top there is a link, you can go to the English version of this video. We are making this Hindi version also, right? तो जो लोग uh, हिंदी में देखना चाहते हैं वो कंटिन्यू करेंगे, जो इंग्लिश में देखना चाहते हैं वो इंग्लिश वर्जन पे जा सकते हैं। तो मैं आपको पहले एक केस एक्सप्लेन करता हूँ। जो भी प्राइसेस इस केस में दिखाए जा रहे हैं वो एक्चुअल मार्केट प्राइस हैं, मतलब कि हम लोगों ने रियल मार्केट से ये केस उठाया और रियल मार्केट के ही प्राइसेस इसमें है। चार दोस्त हैं जो कि trading करते हैं, राम, हरि, कृष्ण और अर्जुन, इन चारों के नाम हैं और इन्होंने कुछ पोजीशंस ली हैं फर्स्ट जनवरी को, फर्स्ट जनवरी को जबकि nifty था ten thousand nine hundred and ten पे। तो इन चारों का अपना अपना व्यू था, अलग अलग व्यू था, किसी का व्यू गलत हुआ, किसी का व्यू ठीक हुआ, लेकिन उसके बावजूद ट्रेड कैसे लिए गए ये देखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि ट्रेडर साइकोलॉजी कहाँ पे काम कर रही है। तो हरी थे जो उन्होंने ग्यारह हज़ार दो सौ का कॉल बेच दिया, ग्यारह हज़ार दो सौ का कॉल ऑप्शन बेचा सिक्सटी रुपीज में। राम ने इलेवन थाउजेंड का कॉल ऑप्शन बेचा रुपीज वन थर्टी में, ये उस टाइम प्राइस चला था, उन्होंने वो वाला कॉल ऑप्शन बेचा। मार्केट आपके सामने है कि ten thousand nine hundred and ten था।
कृष्णा ने कॉल नहीं बेचा, उन्होंने ten thousand nine hundred का पुट बेचा जिसकी कीमत टू हंड्रेड रुपीज थी। तो कृष्णा ने दस हज़ार नौ सौ का पुट ऑप्शन बेचा दो सौ रुपये में, और अर्जुन ने दस हज़ार आठ सौ का पुट ऑप्शन खरीदा एक सौ पच्चीस रुपये में। हरी ने ग्यारह दो सौ का कॉल ऑप्शन बेचा, राम ने ग्यारह हज़ार का कॉल ऑप्शन बेचा, कृष्णा ने दस हज़ार नौ सौ का पुट ऑप्शन बेचा और अर्जुन ने दस हज़ार आठ सौ का पुट ऑप्शन खरीदा। तो चार लोग, चारों ने अलग अलग तरह के ट्रेड्स किए। यही आ, सबसे बड़े अच्छी बात है options में कि सब लोग अपने अपने हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। बहुत सारी options आपके पास ट्रेड करने के लिए होती हैं। अब ये देखना है कि किसका व्यू क्या था और किस किसका व्यू कैसा गया। फर्स्ट जनवरी को ये सारे ट्रेड्स किए गए। उसके बाद हम लोगों ने नाइन्थ जनवरी को देखते हैं कि मार्केट क्लोज हुई ten thousand eight fifty five पे, जो कि पहले ten thousand nine hundred and ten थी, वहां से फिफ्टी फाइव पॉइंट्स डाउन गई और एट फिफ्टी फाइव पे बंद हुई। और नौ जनवरी को, नाइन्थ जनवरी को इन चारों options के क्या प्राइसेस थे, let us see that, वो देखते हैं हम लोग। Ten thousand eight hundred put option हो गया था वन वन एट का, ten thousand nine hundred put option हो गया वन फिफ्टी एट का, इलेवन थाउजेंड कॉल ऑप्शन हुआ एटी फाइव रुपीज़ का, और इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन हो गया ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का। उसके बाद चौदह जनवरी को पाँच दिन बाद हम लोगों ने फिर से प्राइसेस देखे, तो चौदह जनवरी को मार्केट और नीचे चला गया, मार्केट चला गया ten thousand seven forty seven पे, जो कि यहाँ से लगभग एक सौ आठ पॉइंट और नीचे चला गया और नौ सौ दस से लगभग एक सौ साठ सत्तर पॉइंट मार्केट नीचे चला गया। तो चौदह जनवरी को, फोर्टीन जनवरी को डिफरेंट डिफरेंट options का क्या प्राइसेस था ये देखते हैं। Ten thousand eight hundred put option हो गया वन फिफ्टी थ्री का, ten thousand nine hundred put option हो गया टू हंड्रेड एंड फाइव का, इलेवन थाउजेंड कॉल ऑप्शन हो गया सिक्सटी वन का, और eleven thousand two hundred call option हो गया ट्वेल्व रुपीज़ का। तो ये हमारा बेसिक केस सेटअप है कि चार ट्रेडर है, चारों का अपना अपना व्यू है, उस हिसाब से उन्होंने अपने अपना ट्रेड लिए हैं। नौ जनवरी को ट्रेड का क्या हुआ ये हमारे सामने है, चौदह जनवरी को ट्रेड का क्या हुआ ये हमारे सामने है। तो इससे इससे रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस का आंसर करेंगे ताकि हमें समझ में आए कि क्या हो रहा है। ओके, पहला क्वेश्चन, which trader और traders are bullish out of these four. इन चारों ट्रेडर्स में से हमें ये पता करना है कि कौन सा ट्रेडर तेजी खेल रहा है। बुलिश मतलब तेजी और बेरिश मतलब मंदी। तो कौन सा ट्रेडर है जो कि चाहता है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाए। तो अगर मैं वापस आपको इस ट्रेडर को दिखाऊं तो हरी ने ग्यारह हज़ार दो सौ का कॉल बेचा है। इसका मतलब जब भी आप जब भी आप कॉल बेचते हो तो ऑब्वियसली आप चाहते हो कि मार्केट नीचे की तरफ जाए। आप यहाँ पे वीडियो रोक सकते हैं, अपना आंसर लिख सकते हैं, अपने आंसर्स लिख सकते हैं और उसके बाद फिर से वीडियो शुरू कर सकते हैं ताकि ये अंडरस्टैंडिंग आपकी क्लियर हो जाए कि हाँ आप सही सोच रहे थे या गलत सोच रहे थे। बेटर वही होगा कि आप यहाँ को यहाँ पे रुकिए, अपने आंसर्स लिखिए और उसके बाद मेरे आंसर से अपने आंसर्स को मैच कीजिए। उससे जो लर्निंग होगी वो सबसे अच्छी होगी। हरी ने क्योंकि कॉल बेचा है, इसका मतलब वो तेजी नहीं, वो मंदी खेल रहे हैं, वो चाहते हैं कि मार्केट नीचे की तरफ जाए, तो हरी बिल्कुल बुलिश नहीं है। राम ने ग्यारह हजार का कॉल बेचा है, उन्होंने भी, लेकिन ट्रेड वही है, उन्होंने भी कॉल बेचा है, वो थोड़े ज्यादा अग्रेसिव ट्रेडर है, हरी थोड़े कंजर्वेटिव ट्रेडर है। तो राम ने जो ग्यारह हजार का कॉल बेचा है, इसका मतलब वो भी ये चाहते हैं कि मार्केट नीचे की तरफ जाए। कृष्णा ने दस हजार नौ सौ का पुट बेचा है। अब इन्होंने पुट बेचा है। जो पुट बेचने वाला ट्रेडर होता है वो हमेशा ये चाहता है कि मार्केट ऊपर जाए ताकि मेरी पुट सस्ती हो जाए और मैं उसको सस्ते दामों में खरीद लूं। जो मैंने बेचा है और महंगा और खरीदा है सस्ता, तो उसमें मेरे को प्रॉफिट हो जाएगा। तो कृष्णा डेफिनेटली एक ट्रेडर हैं जो कि तेजी खेल रहे हैं, उनके हिसाब से मार्केट तेज होना चाहिए। तो Krishna is a bullish trader, वो बिल्कुल बुलिश ट्रेडर हैं इन इस सिनेरियो में। चौथे हैं अर्जुन। अर्जुन ने दस हजार आठ सौ का पुट खरीदा है। जब आप पुट खरीदते हैं तो आप चाहते हैं कि वो पुट जिस प्राइस पे मैंने खरीदा है उससे महंगा हो जाए ताकि मेरे को प्रॉफिट हो। तो पुट महंगा तभी होगा जब मार्केट नीचे की नीचे की तरफ आएगी। तो इसका मतलब अर्जुन ने भी मंदी ही खेली है, अर्जुन भी बेरिश ट्रेडर हैं, बुलिश ट्रेडर नहीं है। तो इन चारों ट्रेडर में से हरी, राम और अर्जुन बेरिश हैं, मंदी खेल रहे हैं, और कृष्णा जो है वो बुलिश है। तो पहले क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा कि कृष्णा ही एकमात्र ट्रेडर हैं इस इस केस में जो कि बुलिश हैं। Okay, second question, what are the profit losses for all four of them on closing of ninth January? Ninth January की क्लोजिंग पे चारों का क्या नफा नुकसान था, अगर हम ये कैलकुलेट करने की कोशिश करें। मेरा फिर से रिक्वेस्ट होगा कि आप लोग पहले अपना प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करें चारों का, वीडियो को रोक दीजिए, अपना प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट कीजिए, फिर वीडियो को दोबारा ऑन कीजिए ताकि आपको पता चले कि आपने जो प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट किया था और जो प्रॉफिट लॉस एक्चुअल में है उसमें कोई गलत है या सब ठीक है। अगर सब कुछ ठीक है तो इसका मतलब हमारी अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल परफेक्ट है। सो, हरी ने ग्यारह हज़ार दो सौ का कॉल बेचा था सिक्सटी रुपीज में। नाइन्थ जनवरी को ग्यारह हज़ार दो सौ के कॉल की प्राइस हो गई ट्वेंटी सेवन। अगर हरी यहाँ पे ट्रेड को स्क्वेयर ऑफ करते हैं, अगर ट्रेड को खत्म करते हैं, तो सिक्सटी में बेचा, ट्वेंटी सेवन में खरीदा, इसका मतलब thirty three rupees, sixty minus twenty seven, thirty three rupees का हरी को प्रॉफिट हो गया। राम ने बेचा था ग्यारह हज़ार का कॉल एक सौ तीस में और ग्यारह हज़ार कॉल ऑप्शन की प्राइस नौ जनवरी को है एटी फाइव रुपीज। सो एक सौ तीस माइनस एटी फाइव मतलब फोर्टी फाइव रुपीज का प्रॉफिट राम को भी हो गया है नौ जनवरी को।
कृष्णा ने पुट बेचा था दो सौ रुपए का और वो चाहते थे मार्केट ऊपर जाए, लेकिन मार्केट नीचे गई है, नौ सौ दस से मार्केट आठ सौ पचपन पे आ गई है। तो कृष्णा ने जो पुट दो सौ रुपए में बेचा था, लेकिन अब उस पुट की कीमत एक सौ अट्ठावन है। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज समझने वाली है कि हालांकि कृष्णा तेजी खेल रहे थे, लेकिन उसके बावजूद मार्केट नीचे गया, उसके बावजूद भी उनको प्रॉफिट हुआ। तो जो हम शुरू में बात कर रहे थे कि अगर आपने गलती भी की क्या आपको तब भी प्रॉफिट हो सकता है। आप तेजी खेल रहे थे, मार्केट तेज नहीं हुआ, मार्केट मंदा हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हम देखेंगे दो सौ रुपये वाला पुट वो एक सौ अट्ठावन में कवर कर सकते हैं, उनको फिर भी बयालीस रुपीज का प्रॉफिट है। यही स्ट्रेंथ है फ्रेंड्स options trading की कि इवन if you commit, अगर आप गलती भी करते हैं उसके बावजूद आपके प्रॉफिट हो सकते हैं। अर्जुन ने पुट खरीदा था दस हजार आठ सौ रुपये का एक सौ पच्चीस में, और वो पुट है अब एक सौ अठारह में। अर्जुन भी मंदी खेल रहे थे, राम भी मंदी खेल रहे थे, हरी भी मंदी खेल रहे थे। हरी और राम को फायदा हुआ, अर्जुन को फायदा नहीं हुआ। एक सौ पच्चीस की जगह वो एक सौ अठारह का रह गया, तो इसका मतलब उनको सेवन रुपीज का यहाँ पे लॉस हो रहा है। तो हालांकि अर्जुन सही थे, वो मंदी खेल रहे थे, मार्केट नीचे की तरफ ही आया, लेकिन उसके बाद भी उनको प्रॉफिट नहीं हुआ, उनको हल्का फुल्का लॉस हो रहा है। राम और हरी को प्रॉफिट हो रहा है। कृष्णा जो कि तेजी खेल रहे थे, मार्केट नीचे आया, उनकी उनकी आ, सोच से बिल्कुल विपरीत, उसके बावजूद भी उनको प्रॉफिट हो रहा है। तो ये आ, बहुत बड़ी बात है समझने वाली options में कि ऐसा क्यों होता है और कैसे होता है। तीसरा case, what are the profit and losses for all four of them on closing of fourteenth January. Fourteenth January को क्या हुआ? सेम वे में हम लोग देख सकते हैं फोर्टीन जनवरी को मार्केट और ज्यादा नीचे चला गया, सेवन फोर्टी सेवन पर आ गया टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड टेन से। हरी जिन्होंने सिक्सटी में बेचा था, अब वो बारह का रह गया, that means he is having a profit, उनके पास प्रॉफिट है फोर्टी एट रुपीज का। राम जिन्होंने एक सौ तीस में वन थर्टी में बेचा था, वो सिक्सटी वन का रह गया, मतलब राम के पास प्रॉफिट है सिक्सटी नाइन का। कृष्णा जिन्होंने टू हंड्रेड रुपीज में पुट बेचा था, उनके पास अब ये टू हंड्रेड फाइव का हो गया, इसका मतलब उनको फाइव रुपीज का लॉस हो रहा है। अर्जुन जिन्होंने दस हजार आठ सौ की पुट परचेज की थी वन ट्वेंटी फाइव में, आज वो पुट वन फिफ्टी थ्री की है, तो इस पुट ऑप्शन में अर्जुन को फायदा हो रहा है one fifty three minus one twenty five, मतलब ट्वेंटी एट रुपीज का उनको फायदा हो रहा है। ठीक है, तो नौ जनवरी को सिचुएशन थोड़ी सी डिफरेंट थी, स्पेशली अर्जुन और कृष्णा के लिए, और चौदह जनवरी को वो सिचुएशन और डिफरेंट हो गई उन दोनों के लिए। लेकिन जहां तक हरी और राम है, उनका डायरेक्शन बिल्कुल ठीक गया, वो सेलर्स थे, उनको प्रॉफिट थोड़ा थोड़ा और बढ़ गया क्योंकि मार्केट थोड़ा सा और नीचे चला गया। ये ये हो गया बड़ा ही बेसिक स्टफ कि हाँ हमें प्रॉफिट लॉस कैसे कैलकुलेट करना है। इसमें जो भी प्रॉफिट होगा, अगर फोर्टी एट रुपीज प्रॉफिट हुआ, फोर्टी एट मल्टीप्लाई बाय आपको लॉट साइज करना होगा। तो यहाँ पे nifty है तो nifty का लॉट साइज सेवेंटी फाइव होता है, तो forty eight multiply by seventy five आपका प्रॉफिट होता है, या sixty nine multiply by seventy five आपका प्रॉफिट होता है। अब इस केस में सबसे ज़्यादा जो समझने वाली बात है, जिसमें कि हम वर्कशॉप में इसके ऊपर काफ़ी डिस्कशंस हो जाते हैं, Assuming they have no extra money, what are your recommendations to all four of them on fourteen January? हम ये मान के चलें कि इन चारों के पास और पैसा नहीं है अपना ट्रेड को एडजस्ट करने के लिए, तो चौदह जनवरी के दिन आप क्या इन लोगों को रिकमेंड करेंगे अगर आप ये ट्रेडर हैं? तो basically as a workshop participant हम आपको इस रियल लाइफ सिचुएशन से निकाल रहे हैं, आपको वो सोचने पे मजबूर कर रहे हैं कि हाँ ये चारों सिचुएशन में आप कुछ भी हो सकते हैं, आप हरि भी हो सकते हैं, राम भी हो सकते हैं, कृष्णा या अर्जुन भी हो सकते हैं। तो आप इस सिचुएशन को कैसे डील करेंगे चौदह जनवरी को? चौदह जनवरी को हरी अड़तालीस रुपीज़ के प्रॉफिट में है, बारह रुपये अभी भी उस कॉल में बचे हुए हैं, market ten seven forty seven है, उनकी पोजीशन ग्यारह दो सौ की है, एक्सपायरी अभी भी पंद्रह दिन आगे की है, तीस जनवरी की एक्सपायरी थी। तो हरी ने अब क्या करना चाहिए? हरी के पास क्या ऑप्शन हैं? हरी के पास एक ऑप्शन है कि वो अपना प्रॉफिट ले लें, ट्रेड से निकल जाएं। हरी के पास ये ऑप्शन है वो उस ट्रेड में बैठे रहे, मार्केट बहुत दूर चली गई है तो अभी भी बारह रुपये और है, वो भी ले सकते हैं। या हरी अपना ट्रेड ये वाला खत्म करके और नीचे चले जाए, ग्यारह हज़ार की कॉल सिक्सटी वन में फिर से बिक रही है, उसको बेच दे। तो लगभग ये तीन ऑप्शंस हरी के पास है। आप अगर हरी होते तो आप क्या करते? आपको ये कमेंट सेक्शन में लिखना है और इससे बहुत ही क्लियर अंडरस्टैंडिंग आएगी कि एक्चुअल ट्रेड में होता क्या है और हम लोग करते क्या है, राइट। रिस्क क्या है हरी का? आज वो अड़तालीस रुपीज़ के प्रॉफिट में है चौदह जनवरी को, लेकिन अगर मार्केट यहाँ से वापस ऊपर की तरफ चली गई तो उनका अनलिमिटेड रिस्क है। जब भी आप कॉल सेल करते हैं आपका रिस्क अनलिमिटेड होता है। सेम सिचुएशन राम की है, इस टाइम वो सिक्सटी नाइन रुपीज़ प्रॉफिट में है और आ, क्या उनको बने रहना चाहिए? ग्यारह हज़ार की कॉल अभी भी सिक्सटी वन रुपीज़ उसमें है, क्या उनको वो सिक्सटी वन छोड़ देने चाहिए या उनको वो सिक्सटी वन लेने की कोशिश करना चाहिए या उनको और नीचे जाके थोड़ा और पैसा मार्केट से निकालने की कोशिश करना चाहिए? ये आप लोगों को डिसाइड करना है और अपने कमेंट सेक्शन में लिखना है। आपके आंसर्स पे हम अपने आंसर देंगे सो that एक बहुत क्लियर सी अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी कि इस तरह की सिचुएशन में अगर हम हैं तो हमें क्या करना चाहिए। कृष्णा जिन्होंने की बुलिश खेला था, जिन्होंने की तेजी खेली थी, वो आज पाँच रुपया लॉस में है। उन्होंने दो सौ रुपये में ट्रेड किया था, दो सौ पाँच का हो गया तो पाँच रुपये लॉस में। क्या वो वेट कर सकते हैं? अभी भी इसमें काफ़ी अच्छा खासा प्रीमियम है, क्या वो वेट कर सकते हैं, लॉस नहीं बुक करेंगे और बने रहेंगे ट्रेड में, या वो अपना ट्रेड चेंज कर सकते हैं? वो अगर वो चेंज कर सकते हैं तो क्या चेंज होना चाहिए, क्यों उन्होंने चेंज करना चाहिए या क्यों उन्होंने नहीं चेंज करना चाहिए, इस चीज़ का जवाब आपको देना है। अर्जुन जिन्होंने दस हज़ार आठ सौ में खरीदा था एक सौ पच्चीस में, वो आज अट्ठाईस रुपये प्रॉफिट में है। मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है, उनके पास पुट बाय किया हुआ है, क्या उन्होंने वेट करना चाहिए, मार्केट को और नीचे जाने देना चाहिए और ज़्यादा प्रॉफिट लेना चाहिए, या उन्होंने अट्ठाईस रुपये प्रॉफिट लेकर निकल जाना चाहिए, या कोई और पोजीशन बनानी चाहिए? तो इन चारों केसेस में, क्योंकि चारों ही डिफरेंट ट्रेड हैं, इन चारों केसेस में हमें क्या करना चाहिए, इस ये डिपेंड करता है कि आप क्या आंसर देते हैं। इसमें कोई गलत आंसर नहीं है, कोई ठीक आंसर नहीं है। सिर्फ आपके आंसर से ये पता चल जाता है कि एज अ ट्रेडर आपकी साइकोलॉजी क्या है, एज अ ट्रेडर आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, एज अ ट्रेडर आपकी मार्केट से एक्सपेक्टेशन क्या है। उसके हिसाब से आपके ट्रेड्स होते हैं। उसी हिसाब से गलत ट्रेड में भी आप गल, गलतियां करने के बावजूद भी आप ट्रेड में प्रॉफिट ले जाते हैं। कई बार प्रॉफिट होने के बावजूद हम टाइमली प्रॉफिट बुक नहीं करते, वो प्रॉफिट बाद में लॉस बन जाता है। तो ट्रेडर psychology पे सब कुछ डिपेंड करता है। हमेशा ट्रेडर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ट्रेड उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। अगर आपकी साइकोलॉजी और अंडरस्टैंडिंग ठीक है तो कई बार बहुत सी गलतियों के बावजूद भी हम लोग प्रॉफिट ले जाते हैं। लेकिन अगर साइकोलॉजिकली मैं मार्केट से घबराता हूँ तो सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी कई बार मैं लॉस बुक कर लेता हूँ। ठीक है, तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इस इन चारों फोर्थ क्वेश्चन का चारों ट्रेडर्स का क्या करना चाहिए उनको, इस चीज़ का आंसर हमें कमेंट सेक्शन में दीजिए और हम अपने कमेंट्स हर कमेंट के ऊपर देने की कोशिश करेंगे ताकि उससे बहुत ही क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। हमारी वर्कशॉप में भी हम लोग ये केस लेते हैं और इस केस पे हम लोग अच्छा खासा डिस्कशंस ग्रुप वाइज करते हैं, जिससे कि साइकोलॉजिकली ट्रेडर बहुत क्लियर हो जाता है कि उसको मार्केट में क्या करना है। अगर आप हमारी कोई भी वर्कशॉप अटेंड करना चाहते हैं, हमारी नोएडा में वर्कशॉप है फिफ्टीन सिक्सटीन जून को, मुंबई में वर्कशॉप है सिक्स एंड सेवन जुलाई को और बैंगलोर में वर्कशॉप है twentieth and twenty first July को। आप किसी भी वर्कशॉप को अटेंड कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो थोड़ा लेट देख रहे हैं तो आप हमारा लेटेस्ट शेड्यूल देखने के लिए हमारी website W W W the option school dot in पर जा सकते हैं। हमारी वर्कशॉप ज्वाइन करने के लिए आप इन नंबरों पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, nine five eight two eight five three four six three, nine seven one seven two seven four one three eight, या आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं info at the rate the option school dot in पर। दोस्तों, लगभग पहली बार या दूसरी बार मैंने हिंदी में वीडियो बनाया है, क्योंकि बहुत से हमारे सब्सक्राइबर्स ने रिकमेंड किया कि वीडियोस हिंदी में भी होना चाहिए, तो सेम वीडियो हम लोगों ने हिंदी में और इंग्लिश में बनाया। अगर आपको स्पेशली हिंदी वाला वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर ज़रूर लाइक करें, सो that हम आगे से भी आ, ये एफर्ट लेते रहें। आपको कमेंट्स में अपना व्यू पॉइंट लिखना है कि हाँ, उन चारों ट्रेडर्स ने क्या करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी दोस्त रिश्तेदार के काम आ सकता है तो डेफिनेटली शेयर कीजिए इस वीडियो को उनके साथ। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, शायद आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब इसलिए ना किया हो कि हम लोग सारे वीडियो इंग्लिश में करते हैं, तो उन सब सब्सक्राइबर्स के लिए हम लोग अब हिंदी में भी बहुत से हर वीडियो का हमारा कोशिश होगा कि हिंदी में भी हो और इंग्लिश में भी हो, तो आप डेफिनेटली सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही वो वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। Have a great day. Thanks for seeing this video.